Friends, my name is Rashmi, Preamble Academy में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम rajasthan GK quiz 2 में लेकर आए हैं राजस्थान राज्य की संभाग व्यवस्था से रिलेटेड क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, भारत में संभागीय व्यवस्था की शुरुआत कौन से वर्ष में हुई थी? फ्रेंड्स, सही जवाब बताइए, भारत में संभागीय व्यवस्था की शुरुआत कौन से वर्ष में हुई थी? इसका सही आंसर है 1829 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में संभागीय व्यवस्था की शुरुआत क्यों की गई थी? इसका सही आंसर है, भारत में संभागीय व्यवस्था की शुरुआत जिला कलेक्टर के कार्यों पर पर्यवेक्षण हेतु संभागीय आयुक्त पद 1829 में अंग्रेजों द्वारा सृजित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 30 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को राजस्थान के कितने और कौन से संभाग थे? आप जानते हैं 30 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को राजस्थान का गठन हुआ था और उस समय प्रथम मनोनीत मुख्यमंत्री हीरालाल शास्त्री मुख्यमंत्री थे। तो उन्होंने 30 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को 5 संभाग jaipur, जोधपुर, कोटा, उदयपुर एवं बीकानेर का निर्माण किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्रता के पश्चात राजस्थान में हीरालाल शास्त्री के काल में कितने जिले गठित किए गए थे? फ्रेंड्स, इसका सही आंसर है, स्वतंत्रता के पश्चात राजस्थान में हीरालाल शास्त्री के काल में 25 जिलों का गठन किया गया था। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 5, 1 नवंबर 1956 को राज्य पुनर्गठन आयोग की सिफारिश पर कौन से क्षेत्र को राजस्थान में मिलाया गया था? इसका सही आंसर है 1 नवंबर 1956 को राज्य पुनर्गठन आयोग की सिफारिश पर अजमेर मेरवाड़ा क्षेत्र को राजस्थान में मिलाया गया था। यहाँ पर जो राज्य पुनर्गठन आयोग है उसके अध्यक्ष थे फजल अली और इसके जो दो सदस्य थे वो थे के एम पणिक्कर और हृदयनाथ कुंजरू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1 नवंबर 1956 को राजस्थान का कौन सा नया जिला बना और वह कौन से नंबर का जिला था? इसका सही आंसर है 1 नवंबर 1956 को राजस्थान का अजमेर नया जिला बना और वह राजस्थान राज्य का 26वां जिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 7, मोहनलाल सुखाड़िया सरकार द्वारा संभागीय व्यवस्था कब और क्यों समाप्त कर दी गई थी? इसका सही आंसर है मोहनलाल सुखाड़िया सरकार द्वारा 1 अप्रैल उन्नीस सौ बासठ में संभागीय व्यवस्था समाप्त कर दी गई थी, क्योंकि संभागीय आयुक्तों को दिए गए नियंत्रण एवं शक्तियों से जिला कलेक्टर और संभागीय आयुक्तों में अनावश्यक रूप से संघर्ष और विवाद की स्थितियां उत्पन्न हो गईं और यह भी कहा जाने लगा कि यह जिला कलेक्टर के कार्यों व शक्तियों का ही दोहराव है। इसलिए मोहनलाल सुखाड़िया सरकार द्वारा संभागीय व्यवस्था को समाप्त कर दिया गया था। क्वेश्चन है, कितने साल बाद और कब हरिदेव जोशी सरकार ने संभागीय आयुक्त व्यवस्था को पुनर्जीवित किया? फ्रेंड्स, इसका सही आंसर है हरिदेव जोशी ने 25 साल बाद 26 जनवरी उन्नीस सौ सत्तासी से संभागीय आयुक्त व्यवस्था को पुनर्जीवित किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1 नवंबर 1956 को राज्य पुनर्गठन आयोग की सिफारिश पर अजमेर मेरवाड़ा क्षेत्र को राजस्थान में मिलाने पर कौन से नए संभाग का गठन किया गया और कौन से संभाग को उसके अधीन कर दिया गया था? एक बार क्वेश्चन फिर से पढ़ेंगे। 1 नवंबर 1956 को राज्य पुनर्गठन आयोग की सिफारिश पर अजमेर मेरवाड़ा क्षेत्र को राजस्थान में मिलाने पर कौन से नए संभाग का गठन किया गया और कौन से संभाग को उस नए संभाग के अधीन कर दिया गया था? इसका सही आंसर है अजमेर संभाग का गठन हुआ था और उसी समय jaipur संभाग को अजमेर संभाग के अधीन कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, jaipur संभाग को पुनः कब नया संभाग घोषित किया जो कि 1956 से अजमेर संभाग के अधीन था? इसका सही आंसर है 26 जनवरी 1987 को jaipur को पुनः संभाग गठित किया। इस प्रकार 1987 में छह संभाग jaipur, अजमेर, जोधपुर, कोटा, उदयपुर एवं बीकानेर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान का सातवां और नवीन संभाग कौन सा है और इसका गठन कब किया गया था? फ्रेंड्स, सही आंसर बताइए, सातवां और नवीन संभाग कौन सा है और इसका गठन कब किया गया था? इसका सही आंसर है सातवां और नवीन संभाग भरतपुर संभाग था, जिसका गठन 4 जून 2005 को अधिसूचना जारी कर किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भरतपुर संभाग में कौन-कौन से जिले शामिल हैं? भरतपुर संभाग में कौन-कौन से जिलों को शामिल किया गया है? इसका सही आंसर है भरतपुर जिले में चार जिले भरतपुर, धौलपुर, करौली एवं सवाई माधोपुर को शामिल किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भरतपुर संभाग में कौन-कौन से संभागों से जिले सम्मिलित किए गए हैं? फ्रेंड्स, इसका सही आंसर बताइए कि भरतपुर संभाग में कौन-कौन से संभागों से जिले शामिल किए गए हैं। इसका सही आंसर है दो जिले jaipur संभाग से भरतपुर एवं धौलपुर और दो जिले कोटा संभाग से करौली एवं सवाई माधोपुर इस संभाग में शामिल किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीकानेर संभाग में कौन-कौन से जिले शामिल हैं? जल्दी से बताइए बीकानेर संभाग में कौन-कौन से जिले शामिल हैं। इसका सही आंसर है चार जिले हैं बीकानेर संभाग में, बीकानेर, चूरू, श्री गंगानगर और हनुमानगढ़।
फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि हमने संभागीय व्यवस्था पर एक पूरा वीडियो बनाया है जिसमें संभागीय व्यवस्था को बहुत अच्छे से ट्रिक्स के साथ एक्सप्लेन किया है। इस वीडियो को अवश्य देखें ताकि आप जिलों को आसानी से याद रख सकें। इसके लिए हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा संभाग है जो न्यूनतम अंतर्राष्ट्रीय सीमा वाला व अंतर्राष्ट्रीय सीमा के नज़दीक संभाग मुख्यालय है? इसका सही आंसर है बीकानेर संभाग, जो न्यूनतम अंतर्राष्ट्रीय सीमा वाला व अंतर्राष्ट्रीय सीमा के सर्वाधिक नज़दीक संभाग मुख्यालय है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे कम नदियों वाला संभाग कौन सा है या ऐसा कौन सा संभाग है जिसमें सबसे कम नदियां हैं? इसका सही आंसर है बीकानेर संभाग, क्योंकि इस संभाग के दो जिले बीकानेर और चूरू ऐसे जिले हैं जिनमें कोई भी नदी नहीं है, इसलिए ही इस संभाग को हम सबसे कम नदियों वाला संभाग के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक सूर्य की तिरछी किरणें पड़ने वाला संभाग कौन सा है? ऐसा कौन सा संभाग है जहां पर सूर्य की सर्वाधिक तिरछी किरणें पड़ती हैं? इसका सही आंसर है बीकानेर संभाग, क्योंकि बीकानेर संभाग में ही श्री गंगानगर जिला है जहां पर सूर्य की सर्वाधिक तिरछी किरणें पड़ती हैं, इसलिए ही हम इस संभाग को सर्वाधिक सूर्य की तिरछी किरणें पड़ने वाले संभाग के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीकानेर संभाग क्षेत्रफल की दृष्टि से और जनसंख्या की दृष्टि से सभी संभागों में कौन सा स्थान रखता है? इसका सही आंसर है बीकानेर संभाग क्षेत्रफल की दृष्टि से दूसरा और जनसंख्या की दृष्टि से पांचवा स्थान रखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, jaipur संभाग में कौन-कौन से जिले शामिल हैं? jaipur संभाग में प्रमुख जिले कौन से हैं? इसका सही आंसर है jaipur संभाग में पांच जिले हैं, jaipur, सीकर, झुंझुनू, अलवर और दौसा जिला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, jaipur संभाग क्षेत्रफल की दृष्टि से और जनसंख्या की दृष्टि से सभी संभागों में कौन सा स्थान रखता है? इसका सही आंसर है jaipur संभाग क्षेत्रफल की दृष्टि से पांचवा और जनसंख्या की दृष्टि से प्रथम स्थान रखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक जनसंख्या और सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व कौन से संभाग में है? सर्वाधिक जनसंख्या और सर्वाधिक घनत्व कौन से संभाग में है? इसका सही आंसर है jaipur संभाग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जोधपुर संभाग में कौन-कौन से जिले शामिल हैं? जोधपुर संभाग में प्रमुख जिले कौन-कौन से आते हैं? इसका सही आंसर है जोधपुर संभाग में छह जिले, जोधपुर, पाली, जालौर, सिरोही, बाड़मेर, जैसलमेर। जोधपुर और उदयपुर संभाग दो ऐसे संभाग हैं जिनमें सर्वाधिक छह छह जिले आते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक क्षेत्रफल और न्यूनतम वर्षा वाला कौन सा संभाग है? सर्वाधिक क्षेत्रफल और न्यूनतम वर्षा वाला संभाग कौन सा है? इसका सही आंसर है जोधपुर संभाग सर्वाधिक क्षेत्रफल और न्यूनतम वर्षा वाला संभाग है। यह क्वेश्चन राजस्थान police constable परीक्षा 2010 में आया है और ये सभी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हैं और किसी न किसी एग्जाम में आए हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजमेर संभाग में कौन कौन से जिले हैं? अजमेर संभाग में कौन कौन से जिले आते हैं? इसका सही आंसर है अजमेर संभाग में चार जिले, अजमेर, नागौर, भीलवाड़ा और टोंक जिला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा संभाग मध्यवर्ती संभाग और सभी संभागों की सीमा को छूने वाला संभाग है? ऐसा कौन सा संभाग है जो मध्यवर्ती है और सभी संभागों की सीमा को छूता है? इसका सही आंसर है अजमेर संभाग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उदयपुर संभाग में कौन कौन से जिले शामिल हैं? उदयपुर संभाग में कौन कौन से जिले आते हैं? इसका सही आंसर है उदयपुर संभाग में छह जिले, उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, राजसमंद, चित्तौड़गढ़ और प्रतापगढ़ जिला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति प्रतिशत के हिसाब से और सर्वाधिक लिंगानुपात वाला संभाग कौन सा है? इसका सही आंसर है उदयपुर संभाग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्क रेखा वाला और सर्वाधिक सूर्य की सीधी किरणें पड़ने वाला संभाग बताइए। ऐसा कौन सा संभाग है जहां से कर्क रेखा गुजरती है और सर्वाधिक सूर्य की सीधी किरणें पड़ती हैं? इसका सही आंसर है उदयपुर संभाग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोटा संभाग में कौन कौन से जिले आते हैं? कोटा संभाग में कौन कौन से जिले हैं? इसका सही आंसर है कोटा संभाग में चार जिले आते हैं, कोटा, झालावाड़, बारां, बूंदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा संभाग सर्वाधिक नदियों वाला, सर्वाधिक वर्षा और सर्वाधिक आर्द्रता वाला संभाग है? इसका सही आंसर है कोटा संभाग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भरतपुर संभाग में कौन कौन से जिले हैं? भरतपुर संभाग में कौन कौन से जिले आते हैं? इसका सही आंसर है भरतपुर संभाग में चार जिले हैं, भरतपुर, धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर जिला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवीनतम संभाग और न्यूनतम क्षेत्रफल वाला संभाग कौन सा है? कौन सा संभाग है जो कि नवीनतम भी है और न्यूनतम क्षेत्रफल वाला भी है? इसका सही आंसर है भरतपुर संभाग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे कम और सबसे ज्यादा लिंगानुपात वाला संभाग कौन सा है? सबसे कम और सबसे ज्यादा लिंगानुपात वाला संभाग कौन सा है? सही आंसर है भरतपुर संभाग, जहां के सबसे कम, और उदयपुर संभाग जहां पर सबसे ज्यादा लिंगानुपात है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे ज़्यादा तीन राज्यों के साथ सीमा वाला संभाग, सर्वाधिक बीहड़ व डांग क्षेत्र वाला संभाग कौन सा है? इसका सही आंसर है भरतपुर संभाग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में संभागीय व्यवस्था किसकी देन है या फिर भारत में संभागीय व्यवस्था सबसे पहले भारत में किसके द्वारा प्रारंभ की गई थी? सही आंसर है अंग्रेजों के द्वारा अठारह सौ उनतीस में संभागीय व्यवस्था प्रारंभ की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनसंख्या की दृष्टि से राज्य का सबसे छोटा संभाग कौन सा है या ऐसा कौन सा संभाग है जहां पर सबसे कम जनसंख्या है? इसका सही आंसर है कोटा संभाग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिलों एवं उनसे संबंधित विभाग को सुमेलित कीजिए। जिले हैं टोंक, अलवर, सवाई माधोपुर, बूंदी। अब हम इनको संभाग के हिसाब से लगाएंगे कि कौन सा जिला कौन से संभाग का है। इसका सही आंसर है टोंक जो कि अजमेर संभाग में, अलवर जिला जो कि jaipur संभाग में, सवाई माधोपुर जिला जो कि भरतपुर संभाग में और बूंदी जिला जो कि कोटा संभाग का भाग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के निम्न संभागों को उत्तर से दक्षिण क्रमानुसार लिखिए। संभागों के नाम हैं jaipur, बीकानेर, उदयपुर, अजमेर। इसका सही आंसर है बीकानेर संभाग सबसे पहले, यानी कि नॉर्थ में सबसे पहले बीकानेर संभाग, उसके बाद jaipur, फिर अजमेर और चौथा है उदयपुर संभाग। ये संभाग उत्तर से दक्षिण क्रम अनुसार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य के वे कौन से दो संभाग हैं जिनमें सर्वाधिक छह छह जिले हैं या ऐसे कौन से संभाग हैं जिनमें सर्वाधिक छह छह जिले हैं? आंसर है उदयपुर, जोधपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में सबसे पहले सूर्योदय एवं सूर्यास्त और सबसे बाद में सूर्योदय एवं सूर्यास्त कौन से संभाग में होता है? राजस्थान में सबसे पहले सूर्योदय एवं सूर्यास्त भरतपुर संभाग में और सबसे बाद में सूर्योदय एवं सूर्यास्त जोधपुर संभाग में होता है। फ्रेंड्स, ये सभी क्वेश्चन संभागों से रिलेटेड बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आप इनको एक बार अवश्य सॉल्व कीजिए। और फ्रेंड्स, आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। Thanks for watching.